jharkhand में 38 घंटे के वीकेंड Lockdown का रविवार को खासा असर दिखा। दुकानें बंद रही, सड़कों पर सन्नाटा पसरा रहा, चौक चौराहों पर पुलिस भी मुस्तैद दिखी। तो इस 38 घंटे के lockdown का राज्य में किस तरह का पालन किया गया, कैसे पालन कराया गया, इससे जुड़ी ये पूरी रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
तमाम गतिविधियां बंद हैं, दुकानें बंद हैं। ये देख सकते हैं ranchi की सड़कें सूनी हैं। ये आप सड़क देख सकते हैं पूरी तरह से सन्नाटा है और यदा कदा कुछ कुछ मतलब कुछ कुछ जो गाड़ियां हैं वो आ रही हैं, जा रही हैं।
इस वक्त हम लोग खड़े हैं देवघर के टावर चौक पे और हम जहां खड़े हैं आप दिखा सकते हैं कि केमिस्ट की दुकान खड़ी है, जो सरकार ने कहा है कि इमरजेंसी सेवाएं बहाल रहेंगी। यहाँ पे एक्सरे है, वहाँ भी कुछ लोग खड़े नजर आ रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि वो जरूर किसी मेडिकल इमरजेंसी के कारण ही आए होंगे। वैसे ये जो जगह है आमतौर पर यहाँ मेले जैसा नज़ारा हर रोज।
इलाके धनबाद का इसे हार्ट कहा जाता है और बैंक में आप देखिए पूरे तरीके से दुकान बंद है, सड़कें सुनसान हो गई। और जिस तरह से सरकार ने पहले घोषणा कर रखी थी कि ये 38 घंटे का पूरे तरीके से lockdown रहेगा और इस lockdown में लोग भी सरकार का समर्थन कर रहे हैं। सड़क
का असर आपको देखने को मिल रहा है। देखिए बाजार पूरी तरह सुनसान है, बाजारें बंद है। चूँकि इससे पहले जितने जो फुटवेयर, सोना चांदी या कपड़े की दुकान या कॉस्मेटिक दुकान छोड़ के सारी दुकानें खुल रही थी, वो भी दुकानें आज पूरी तरह के जितने भी दुकानें सारी तरीके से बंद है।
सड़कें हैं वो सुनसान है। हम दिखाना चाहेंगे कि पुलिस के जो जवान हैं वो सड़कों पर मौजूद हैं और ये टावर चौक का नज़ारा है। शहर का ये मुख्य चौराहा है जहां पर आम दिनों में काफी चहल पहल देखने को मिलती थी, भीड़ रहती थी।
घंटे का संपूर्ण lockdown, जहां सभी प्रतिष्ठानों से लेकर फल सब्जी से लेकर सभी दुकानें बंद है। जहां तक कुछ जगह पर छूट भी दी गई है कि मेडिकल वगैरह के लिए आने जाने पर पाबंदी नहीं है और इसको लेकर व्यापक असर गुमला में देखने को मिल रहा है।
मौजूद है हजारीबाग में और हजारीबाग में भी लोग वीकेंड Lockdown का पालन करते दिख रहे हैं। आप तस्वीरों के माध्यम से देख रहे हैं कि हजारीबाग की सभी दुकानें बंद है, यानी कि मुख्यमंत्री hemant soren ने जो वीकेंड Lockdown लगाया है उसकी लोगों ने सराहना की है।
राज्य सरकार का साप्ताहिक संपूर्ण Lockdown का निर्णय का असर लातेहार जिले में भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अहले सुबह से ही दुकानें बंद हैं, लोग अपने घरों में हैं तथा corona की चेन को तोड़ने को लेकर राज्य सरकार के निर्णय का स्वागत कर रहे हैं, उस पर पहल कर रहे हैं। हालांकि इक्का दुक्का लोग सड़कों पर दिख रहे हैं जिनको अति आवश्यक कार्य है, मेडिकल इत्यादि संबंधी, वैसे लोग ही सड़क पर नजर आ रहे हैं।
Lockdown लगाया गया है, ये यहाँ पे देखा जा सकता है सड़कें किस तरीके से वीरान पड़ी हुई हैं, एक भी व्यक्ति सड़क पर नहीं नजर आ रहा है। एसेंशियल सर्विस की अगर हम बात करें तो दवा की दुकानें खुली हैं, लेकिन उसके बावजूद सड़क पर एक भी आदमी देखने को नहीं मिल रहा है।
तस्वीरें दिखाने की कोशिश करूंगा कि क्या हालात है। करूंगा ये मेदिनी नगर बाजार का इलाका है। हालांकि सड़कें सूनी नजर आ रही है, लेकिन इक्की दुक्की लोग जो हैं वो भी घरों से निकल रहे हैं। खास करके इस तरह से बाइकर्स जो हैं वो निकल रहे हैं।
पर सन्नाटा है। इक्के दुक्के जिन लोग ही बाहर निकल रहे हैं जिनको बहुत आवश्यक काम है, मेडिकल काम है, या फिर उनका कोई अपना जो अस्पताल में भर्ती है उसके लिए वो जा रहे हैं।
तो 38 घंटे का Lockdown खत्म हुआ, अब एक बार फिर बाजार गुलजार होंगे, सड़कों पर थोड़ी चहल पहल बढ़ेगी और ऐसे में हमारी जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि हम दिशा निर्देशों का पालन खुद तो करना सुनिश्चित ही करें। राह चलते लोग अगर गलती करते हैं तो उन्हें टोकने का भी प्रयास करें, ताकि अगर उनका मास्क गले में लटका हुआ है तो वो मास्क पहन लें। और ये तभी होगा जब हम अपने जिम्मेदारी के साथ साथ अपने आसपास जो लोग हैं उनकी भी जिम्मेदारी लें। तो बाजार गुलजार होगा। Ranchi से हमारे सहयोगी अंजनी और प्रभात जमशेदपुर से जुड़ रहे हैं। सबसे पहले राजधानी का रुख कर लेते हैं और अंजनी से जानते हैं कि 38 घंटे का lockdown खत्म हुआ है, अब हलचल बढ़ रही होगी धीरे धीरे शहरों में। अंजनी
देखिए दीपक, कल जिस तरह से 38 घंटे का lockdown शनिवार शाम 4 बजे से शुरू हुआ था और सोमवार सुबह 6 बजे ये समाप्त हो गया। तो कल हम लोग जो Ranchi में घूम रहे थे, लोगों में एक जरूर उत्सुकता भी थी कि पूर्ण lockdown है। कई लोग अपने घरों के छतों से इसका अवलोकन भी कर रहे थे, लेकिन हम कहेंगे पूरी Ranchi ने इसका समर्थन किया और अपने अपने घरों में रहे और lockdown के समर्थन में घर में रहे और घरों में परिवार के साथ अपना समय व्यतीत किया। अब सुबह हो गई है, सोमवार का दिन है और अब बाजारों में धीरे धीरे से रौनक बढ़ गई है और लोग जो हैं, जो सब्जी बेचने वाले जो लोग हैं वो अपने अपने बाजारों में पहुंचे हैं और सब्जी खरीदने वाले लोग भी अब पहुंच रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो corona का जो संक्रमण है उसका ग्राफ भी अब धीरे धीरे काफ़ी कम हो रहा है। तो हमें लगता है कि इसी तरह का जन सहयोग मिलता रहेगा तो jharkhand जो है बहुत जल्द corona से मुक्त हो सकता है और हम लोग सेफ जोन में रहेंगे। ऐसे अमूमन जो है लोगों में अलग अलग तरह की लोग सोचते भी थे कि पूर्ण lockdown होगा, क्या होगा, लेकिन वैसी कोई भी मतलब कोई बात नहीं रही। लोगों का अनुभव 2020 का भी पूर्ण lockdown का रहा है।
जी।
तो 38 घंटे का lockdown ने तमाम लोगों को कई चीज़ें सिखा भी दिया है कि भाई ये ज़रूरी था और इस ज़रूरी चीज़ों में लोगों का जो सहयोग रहा, सरकार भी खुश है, प्रशासन भी खुश है। और हमें लगता है कि जब तक तमाम चीज़ें सुव्यवस्थित नहीं हो जाती हैं, जब तक corona समाप्त नहीं होता है, तो हमें लगता है कि सरकार इसी तरह का कुछ ना कुछ करते रहेगी।
जी बिल्कुल। और लोग भी अगर चाहते हैं कि वो खुश रहें, डर के साए से दूर रहें, तो उन्हें बस इतना ही करना है कि बाहर तभी निकलें जब बहुत जरूरी हो, भीड़ भाड़ वाले इलाकों में जाने से परहेज करें, जाना जरूरी हो तो मास्क जरूर लगाएं और नियमित तौर पर हैंड वॉश और सैनिटाइजर का उपयोग करते रहें।
ऐसे जो स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह जो चल रहा है।
वैक्सीन लेना तो बिल्कुल ना भूलें, कोई डर, कोई भी अफवाह का शिकार ना हो, क्योंकि वैक्सीन लेने की वजह से ऐसी कोई स्थिति नहीं बनती जिससे आपकी जान पर खतरा मंडराए, बल्कि आप पर मंडरा रहे खतरे के बादल से ये वैक्सीन आपको एक सुरक्षा कवच मुहैया कराएंगे। प्रभात का रुख कर लेते हैं और जानते हैं 38 घंटे के संपूर्ण lockdown के बाद किस तरह से धीरे धीरे चहल पहल बढ़ रही है। जी प्रभात।
बिल्कुल दीपक, देखिए जिस तरीके से वीकेंड Lockdown लगाया था, 38 घंटों का lockdown था और सुबह के वक्त समाप्त हो गया है। निश्चित है कि बाजारों में चहल पहल नजर आ रही है और जिंदगी अब धीरे धीरे पटरी पे आने लगी। देखिए यह गाड़ियों की आवाजाही आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, दर्शकों को नजर आ रहा होगा। और जो बाजारें हैं, जैसे सब्जी की बाजार का है या फल मार्केट का है या लोग आने जाने वाले जो हैं अपने काम पे जाने वाले लोग, वो नजर आपको नजर आ रहा होगा स्क्रीन पे। लेकिन अभी भी लोग कुछ ऐसे हैं, देखिए ये डाब लेके आ रहा है, शख्स को दिखाया जाए, इसने मास्क अभी भी नहीं लगा।
उन्हें रोकिए और टोकिए प्रभात, प्रभात उन्हें रोकिए और टोकिए।
यही गलती लोगों के द्वारा की जाती है जिसके बिल्कुल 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 देखिए वो दोनों हाथ वो मेरे को देखने का इशारा करने के बाद भी चला गया। तो ये चीज नहीं होनी चाहिए, ऐसी यही गलती होती है और इसके बाद दोबारा जो कोरोना का कहर हम लोग उसको झेलते हैं। तो निश्चित है देखिए बाजार में यही चीज सरकार यही नहीं चाहती है, सरकार यही कारण है जो lockdown लगा रही है और जो पाबंदियां कर रही है, यही कारण है। अगर ये व्यक्ति अगर संक्रमण रहता है तो कितने लोगों को संक्रमित करेगा आप समझा जा सकता है। लोग देखते हैं, कैमरे को देखते हैं, पुलिस को देखते हैं और मास्क लगाते हैं, तो यही गलती करते हैं। और यही वजह एक तरह से हम कह सकते हैं कि पूर्वी सिंहभूम को अभी भी लॉक रखा है। जो कपड़े की दुकान है, फुटवेयर की दुकान है या फिर सोना चांदी की दुकान है, कॉस्मेटिक दुकान है, ये दुकानों को अभी भी बंद रखा गया। तो हम जैसे बता रहे हैं कि बाजारों में लोग अभी भी देखिए ये दो सज्जन आपको देखिए, ये लोग मास्क लगा के नजर आ रहे हैं और मास्क लगाए हैं प्रॉपर। आप नाक में लगाइए मास्क, आप समझदार व्यक्ति हैं, आप इस तरीके से मास्क नहीं लगा देते। देखिए ये देखिए ये डबल मास्क लगाए हैं, कितना जरूरी है मास्क?
बहुत जरूरी है और खाली पुलिस का सरकार का डर से नहीं लगाना है, अपने जिंदा रहने के लिए, अपने परिवार को जिंदा रखने के लिए मास्क लगाना
ऐसे
मास्क लगाना है।
है।
लोगों को क्या कहेंगे जो मास्क नहीं लगाते हैं?
अच्छा, बेवकूफ़ी बोलेंगे आदमी को, मास्क जो नहीं लगा रहे हैं, अपना जान से खिलवाड़ कर रहे हैं अपने आप को।
बिल्कुल देखिए दीपक, एक व्यक्ति और है, ऑटो वाले हैं, आपने मास्क क्यों नहीं लगाया? हाँ हाँ मास्क लगाइए चेहरे पर, देखिए ये भी क्यों नहीं लगाते? आप जान रहे कोरोना खत्म हो गया है, हाँ तो मास्क लगाना चाहिए ना। नहीं, गाड़ी बढ़ाना तो ठीक है, गाड़ी बढ़ाइए आप, लेकिन मास्क बहुत जरूरी है। आप क्यों नहीं समझते? आप लोग की गलती के चलते दूसरे लोग संक्रमित होंगे। देखिए दीपक, यही कारण है जो पूर्वी सिंहभूम को अभी भी लॉक रखा। अगर लोग अभी भी नहीं चेते तो ये स्थिति हर समय बनी रहेगी और लोग अभी भी नहीं मानेंगे। तो जिस तरीके से सरकार ने ये 38 घंटे का lockdown लगाया था, चूंकि लोगों को सुरक्षित रखना, इसको लेकर देखिए बाजार तो गुलजार हो रहे हैं, या कैमरे देखने के बाद बहुत सारे ऐसे लोग हैं अब मास्क उठा रहे हैं, ये नहीं होनी चाहिए, यही कारण। रुकिए आइए, एक व्यक्ति और है, देखिए ये डॉब लेके जा रहे हैं। आपके मास्क कहाँ है जी? क्यों, रुकिए रुकिए एक मिनट रुकिए, आपने मास्क, रुकिए एक मिनट, आप मास्क क्यों नहीं लगाए आप?
मास्क मेरा हेरा गया ना।
हाँ देखिए ऐसे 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 लोग हैं जो बिना मास्क के चलते हैं और इन्हीं लोगों के चलते ये स्थिति उत्पन्न होती है और कोरोना का जो कहर जो बरपा रहा है, निश्चित है पूर्वी सिंहभूम को लॉक रखा है और ऐसी स्थिति रहेगी तो निश्चित है राज्य सरकार आने वाले दिनों में जो lockdown जो में ढील देने की बात की जा रही है वो नज़ारा देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि जमशेदपुर अमूमन ये जो शहरी क्षेत्र में लोग थोड़ी बहुत समझदारी, लेकिन यही बाजार है, यही बाजार से लोग संक्रमित होते हैं और फिर जाकर अपने और अपने परिवार को और समाज में फैलाते हैं।
बिल्कुल, इसीलिए हम लोगों से अपील भी कर रहे हैं कि आप तो अपनी जिम्मेदारी ले ही अपने आसपास के लोगों को भी टोके अगर वो बिना मास्क के घर से बाहर नजर आते हैं और बेवजह भीड़ लगाते, भीड़ में एक हिस्सा बनते नजर आते हैं।
तो ऐसे लोगों पर प्रशासन के द्वारा कड़ाई तो की जाती।
तो धनबाद का रुख कर लेते हैं और वहां जानते हैं 38 घंटे के कंप्लीट Lockdown के बाद कैसी हलचल बढ़ रही है। जी दिलीप।
देखिए, बिल्कुल हलचल काफ़ी बढ़ रही है क्योंकि 38 घंटे का lockdown था और कई लोग ऐसे थे जो कुछ सामान नहीं खरीद पाए थे, वो बाजार में निकल रहे हैं। लेकिन इस दौरान लोग जो है सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं, मास्क लगा कर हैं। और इस वक्त हम धनबाद के एक इलाके गांधीनगर में आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। अभी सुबह का वक्त है, हालांकि दुकान खुलने का टाइम 10 बजे था, लेकिन 38 घंटे के lockdown के बाद कुछ कुछ दुकानें खुलने लगी हैं और जो लोग निकल रहे हैं वो आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं, मास्क लगा करके हैं, अपने घर के बाहर भी मास्क लगाए हुए और दूसरों से भी मास्क लगाने की अपील कर रहे हैं, क्योंकि कोरोना संक्रमण को मात देने के लिए सरकार जितनी तत्पर है और पहल कर रही है, उस पहल का साथ स्थानीय लोग भी दे रहे हैं। और स्थानीय लोग अगर पहल का साथ देंगे तो जाहिर सी बात है कोरोना संक्रमण में विराम लगे। और देखिए, जो लोग भी गुजर रहे हैं, एक आध लोग हैं जो देखिए मास्क लगाकर नहीं निकले, जबकि मास्क लगाकर निकलना चाहिए था। तो धनबाद में स्थिति वैसी नहीं दिख रही है, लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं और सरकार के साथ हैं। और जाहिर सी बात ये लोग भी चाह रहे हैं कि जल्द से जल्द कोरोना जैसे संक्रमण को मात दे और सरकार जो भी निर्णय लेगी उनका साथ रहेंगे। हालांकि 48 घंटे के lockdown के बाद आज सड़कों पे थोड़ी भीड़ है, लोगों के अंदर कौतूहल है, क्योंकि पिछले 48 घंटे से वो घर में थे, घर से निकले नहीं है, जो जरूरी काम है वो करने के लिए निकल रहे हैं और थोड़े से भीड़ भाड़ दिख रही है। लेकिन भीड़ भाड़ के दौरान वो खास ख्याल रख रहे हैं, मास्क पहन रहे हैं और जो मास्क नहीं पहन रहे उन्हें भी अपील कर रहे हैं कि मास्क पहने और भीड़ भाड़ न लगाएं। तो धनबाद की स्थिति अच्छी है और तस्वीरें जो सामने आ रही है वो काफी सुखद है। दीपक।
बिल्कुल, मास्क हमारे दिनचर्या का हिस्सा बन जाना चाहिए अगर हम सुरक्षित रहना चाहते हैं तो। और सबसे बड़ी बात तो यह कि कोरोना के संक्रमण से बचाव का जो सुरक्षा कवच है, वैक्सीन, उसके दोनों डोज लेने के बाद भी आप संक्रमित हो सकते हैं। ये जरूर होगा कि आपकी स्थिति इतनी खराब नहीं होगी कि आप मौत के मुहाने पर पहुंच जाएं, लेकिन संक्रमण का डर बना रहेगा। तो ऐसे लोग जो दोनों डोज कोरोना वैक्सीन के ले चुके हैं वो भी मास्क लगाने से परहेज बिल्कुल ना करें। और मास्क सिर्फ औपचारिकता के लिए नहीं, सुरक्षा मुहैया कराने वाला ये साधन है, तो इसे सही तरीके से जरूर लगाएं। अंजनी का रुख करते हैं। अंजनी, अब स्वाभाविक है कि अनलॉक 2 में हम हैं और काफी छूट मिल चुकी है राजधानी में भी, तो अब व्यावसायिक गतिविधियां बढ़ेंगी, दुकानों में, मार्केट में भीड़ इकट्ठा होगी और अब सतर्क और रहने की जरूरत है। क्या प्रशासन भी कोई कदम उठा रहा है? उन जगहों पर जहां भीड़ इकट्ठा होगी वहां पुलिस बल की तैनाती की जाए ताकि लोगों को टोका जा सके, उन्हें समझाया जा सके कि अभी भी लापरवाह का समय नहीं है।
देखिए, प्रशासन के तरफ से जो है दीपक, लगातार ये अभियान चलता रहा है। कल की बात हो या परसों की बात हो, हर समय जो है प्रशासन इन चीज़ों को लेकर आम लोगों से अपील करता है। हर चौक चौराहे में जो ट्रैफिक के जवान होते हैं वो भी तमाम लोगों से अपील करते हैं मास्क पहने, बिना मास्क के घरों से नहीं निकले, क्योंकि ये अभी मास्क जो है अभी हमारे लिए आने वाले समय में एक लंबे समय तक ये हमारे साथ रहेगा, क्योंकि अभी पूरी तरह से कोरोना का संक्रमण समाप्त नहीं हुआ है। तो ये एक बड़ी सुरक्षा कवच है।
जी
और दूसरे साथ साथ जो व्यावसायिक प्रतिष्ठान है वहाँ भी मैंने देखा है कि लोग जो हैं, जो दुकान के जो ओनर हैं वो खुद भी बहुत जागरूक हैं, क्योंकि पिछले कई महीनों से लगभग 50 दिनों से दुकानें बंद रही थी, तो उन्हें भी ये अनुभव हो रहा है। और ranchi के कई, जैसे मेन रोड का शास्त्री मार्केट हो, अपर बाजार का इलाका हो या डोरंडा का इलाका हो, कई व्यावसायिक प्रतिष्ठान वालों के घरों में भी कोरोना से कई लोगों की मौत हुई है।
जी।
और यही वजह है कि लोग पहले की तुलना में अब इस बार अपने आप को बहुत कैसे हमें कोरोना से बचना है उसके लिए वो लोग खुद भी सतर्क है। दुकानों में बड़े बड़े बोर्ड लगे हैं, रस्सियां लगाई गई हैं, तो हमें लगता है कि सभी लोग पूरी तरह से समझ गए हैं। और दूसरी जो बात है वैक्सीन, कई अपर बाजार के कई दुकानदारों से मैं बातचीत कर रहा था दीपक, तो वो भी वैक्सीन ले चुके हैं, उनके कर्मचारी भी वैक्सीन लिए हैं। तो ये चीजें सभी दुकानों के साथ होना चाहिए। तो देखिए, कल पूर्ण lockdown था और कई वैक्सीन सेंटर में और लोगों की भीड़ थी, एक उत्साह था कि हमें वैक्सीन लेना है।
जी।
कई लोग पहला वैक्सीन लेने आए थे और अधिकांश लोग दूसरी डोज लेने आए थे। तो ranchi के लोग काफ़ी समझदार हैं और इसी तरह की जो समझदारी है, हमें लगता है कि कोरोना को रोका जा सकता है सबों के सहयोग से। और जहाँ भीड़ भाड़ हो रही है तो वैसे जगहों में लोग भी समझ रहे हैं, लेकिन फिर भी कई लोग होते हैं जो भीड़ में बिना मास्क के भी जाते हैं। तो ऐसे लोगों को जिस तरह से आपने कहा कि टोकना चाहिए, जरूर टोकना चाहिए। और ranchi के कई सब्जी बाजारों में पुलिस की तैनाती की गई है, यहाँ बिना मास्क के एंट्री नहीं दी जाती है।
जी।
तो हमें लगता है कि जिस तरह से ranchi बहुत सेफ जोन में आ रहा है, तो सभी लोगों का एक संपूर्ण रूप से सहयोगात्मक रुख रहा है। यही वजह है कि एक अप्रैल और मई के बाद के महीने के बाद अब हम थोड़ी राहत महसूस कर रहे हैं। लेकिन राहत का मतलब ये नहीं है कि हम अपनी सावधानी भूल जाएं। तो तमाम लोगों से अपील news11 लगातार करता रहा है कि आप पूरी तरह से मास्क लगाएं, सामाजिक दूरी का पालन करें और वैक्सीन जरूर लें, क्योंकि वैक्सीन एक सबसे बड़ी सुरक्षा कवच है और सभी लोग ले रहे हैं।
जी।
धीरे धीरे ranchi में और ग्रामीण इलाकों में भी लोगों का जो वैक्सीन लेने के प्रति जो रुझान है वो ग्रामीण इलाकों में काफ़ी बढ़ा है। तो अब देखना ये होगा कि आने वाले समय में वैक्सीन किस तरह से jharkhand को मिलता है और लोग कैसे वैक्सीन लेने के लिए आते हैं।
बिल्कुल, तो वैक्सीनेशन पर भी बात कर लेते हैं।
लेकिन 21 जून के
जमशेदपुर का एक बार रुख कर लेते हैं और प्रभात से जानते हैं वैक्सीनेशन की जो प्रक्रिया है कितनी गति पकड़ रही है, कितने लोग जागरूक दिख रहे हैं या अभी भी अफवाहों का शिकार हैं लोग।
देखिए दीपक, जमशेदपुर में आज 77 जगहों पर वैक्सीनेशन की व्यवस्था की गई है। ग्रामीण क्षेत्र में 53 है और बाद बाकी जगहों पर शहरी क्षेत्र में की गई। तो वैक्सीनेशन की व्यवस्था तो प्रशासन के द्वारा लगातार की जा रही है और गांव के क्षेत्रों में ज्यादा लोगों को जागरूक की जा रही है और गांव में लोग अब वैक्सीन लेने भी लगे हैं।
जी।
पिछले दिनों हम लोगों ने कई ऐसे गाँवों का दौरा किया था और गाँव में लोगों के द्वारा वहाँ के जो वार्ड सदस्य है या मुखिया है या फिर जिला पार्षद उपाध्यक्ष है, बीडीओ सीओ के द्वारा गांव-गांव जाकर लोगों को मोटिवेट किया गया था और उसका नतीजा अब देखने को भी मिल रहा है कि धीरे धीरे अब गांव के लोग भी वैक्सीन लेने पहुंच रहे हैं। और कल और परसों 2 दिन जो गांव में जो वैक्सीनेशन वैन गया था वहां पर गांव के जो ग्राम प्रधान है जो पहले वैक्सीन नहीं ले रहे थे अब वो वैक्सीन लेना चालू कर दिया और गाँव के लोगों को भी समझा रहे हैं कि आप वैक्सीन ही एक मात्र इसका इलाज है, मात्र इसका कवच है, वो <coughs> वैक्सीन माफ कीजिएगा, वो वैक्सीन आप जरूर लें।
जी।
तो शहरी क्षेत्र में 18+ के लिए भी व्यवस्था की गई। कल भी 18+ को लेकर जो वैक्सीनेशन कैंप लगाया गया था, जहां भारी संख्या में जो न्यायालय में काम करने वाले वकील हैं उनके परिवार को दिया गया था। साथ ही साथ जितने पेट्रोल पंप में कर्मचारी काम करते हैं उनको, उनके परिवार को वैक्सीन दिया गया था। तो उत्साह तो देखा जा रहा है, जो थोड़ी बहुत कमियां थी जो गांव के क्षेत्र में, जो ग्रामीण क्षेत्रों में लोग वैक्सीनेशन लेने नहीं पहुंच रहे थे, उन लोगों को जागरूक किया जा रहा है और अब गांव के लोग भी धीरे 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 मोटिवेट हो रहे हैं और गांव के लोग मूव कर रहे हैं वहां सेंटर तक और वैक्सीन दिया जा रहा है।
जी।
सबसे बड़ी बात है कि दीपक, जो सरकार के द्वारा जो वैक्सीनेशन वैन जो चालू की गई है वो बहुत अच्छी है, क्योंकि अगर एक जगह गांव में अगर 20 लोग इकट्ठा हो जाते हैं या 10 लोग इकट्ठा हो जाते हैं तो वैक्सीनेशन वैन को अगर मुखिया या वार्ड सदस्य अगर फोन करता है तो वैक्सीनेशन वैन जाती है वहां पे और लोगों को वैक्सीन देती है और साथ ही साथ गाँव में जाके जागरूक भी कर रही है लोगों को कि वैक्सीन बहुत जरूरी है। जिस तरीके से कोरोना ने जो हम लोगों ने दूसरा वेव देखा, किस तरीके से लोग अपने को खोया है, किस तरीके से ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए या फिर बेडों के लिए लोग परेशान नजर आ रहे थे, तो गांव में थोड़ी सी कोरोना का जो पॉजिटिव संख्या था आज से 5-6 दिन पहले थोड़ी सी बढ़ोतरी हो रही थी, अब वो धीरे धीरे भी कम होने लगी है। यही कारण है कि गांव में लोग अब वैक्सीनेशन ले भी रहे हैं, क्योंकि थोड़ी सी डरना भी है और डराना भी जरूरी है, क्योंकि वैक्सीन ही एकमात्र इसका इलाज है।
जी।
वैक्सीन और साथ ही साथ जैसे अभी हम लोगों ने सुबह अभी दिखा रहा था लाइव कि कैसे लोग मास्क तो चेहरे पर रहता है लेकिन प्रशासन या कैमरे देखते हैं तो मास्क चढ़ाते हैं, लेकिन वैसे नहीं होनी चाहिए। प्रशासन के लोग हर रोज बाजारों में जाकर लोगों को समझाते हैं, इवन फाइन भी काट रहे हैं। आप समझा जा सकते हैं कि 500 रुपया फाइन काटने के बाद भी लोग नहीं समझदारी दिखाते, तो ऐसे में कोरोना तो खत्म नहीं हुआ दीपक, कोरोना का वेव जरूर धीरे कम हुआ है, खत्म नहीं हुआ। ऐसे में लोगों को समझदारी दिखानी चाहिए। अगर बाजार में आम आदमी सब्जी खरीदने आता है तो वो अगर किसी दुकानदार को मास्क नहीं पहने देखे तो उसके पास से सामान ना ले, तो निश्चित है वो दुकानदार भी सब मास्क जरूर लगाएगा, जाके जानेगा कि ग्राहक मेरे दुकान पर नहीं आएंगे अगर मास्क हमारे चेहरे पर नहीं आएगा।
जी
तो ऐसे इस तरीके से अगर लोग भी थोड़ी से जागरूक करेंगे बाजारों में जाकर तो निश्चित है कोरोना धीरे धीरे जैसे कम हो रहा है उसको हम तोड़ पाएंगे। लेकिन पूर्वी सिंहभूम को अभी भी लॉक में रखा है।
बिल्कुल
स्थिति हमने दिखाई किस तरीके से लोग अभी भी लापरवाह नजर आ रहे हैं, कैसे इस तरीके से, चाहे वो सब्जी दुकानदार हो या फल बेचने वाले हो, वो नहीं होने चाहिए। हालांकि प्रशासन अपनी ओर से पूरी जुगत लगाया हुआ, अपनी तरफ से हर रोज लोगों को बाजारों में जाकर, चेक पोस्ट में जाकर पकड़ता है, फाइन काटता है।
बिल्कुल। और अगर लोग चाहते हैं कि ये छूट उन्हें जो मिली है उसे बढ़ाया जाए या उसे बरकरार रखा जाए और छूट दी जाए, तो उन्हें सरकार के दिशा निर्देशों का पालन करना ही होगा और खुद से जिम्मेदार नागरिक के तौर पर अपनी भूमिका का निर्वहन करना होगा।
तो समझा जा सकता है किस तरीके से लोग।
दिलीप से जान लेते हैं धनबाद में वैक्सीनेशन की प्रक्रिया किस तरह से चल रही है और लोग कितने जागरूक दिख रहे हैं वैक्सीन लेने को लेकर। जी दिलीप।
देखिए, लोग अब धीरे धीरे जागरूक हो रहे हैं वैक्सीन लेने को लेकर के, और वैक्सीनेशन के जितने भी केंद्र बनाए गए हैं काफ़ी लोगों में उत्साह है और वो पहुंच रहे हैं। जिन्होंने पहला डोज ले लिया है वो भी पहुंच रहे हैं दूसरे डोज के लिए, और जो जिनको पहला डोज लेना है वो भी पहुंच रहे हैं। तो कह सकते हैं जिस तरह से कोरोना को लेकर के अब लोगों के अंदर जागरूकता फैल रही है, क्योंकि कोरोना को हम तभी मात दे पाएंगे जब ज़्यादा से ज़्यादा इस वैक्सीनेशन अभियान से जुड़ेंगे, वैक्सीनेट होंगे, क्योंकि कोरोना संक्रमण का फैलाव कब तक रुकेगा ये कहा नहीं जा सकता। लेकिन कोरोना संक्रमण से हम अपने आप को बचा सकते हैं, जिस तरह से मास्क पहनते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हैं, भीड़ भाड़ के इलाके में नहीं जाते हैं, उसी तरीके से वैक्सीनेशन भी जरूरी है। और यही लोग समझ चुके हैं अब और वैक्सीनेशन केंद्र में पहुंच रहे हैं और अपने आप को वैक्सीनेट कर रहे हैं। तो कह सकते हैं धनबाद में भी काफ़ी अच्छी स्थिति है और लोग अब जागरूक हो रहे हैं। और खास करके ग्रामीण इलाकों में थोड़ी परेशानी थी, लोगों के अंदर जागरूकता का अभाव था, लेकिन जिला प्रशासन के सहयोग से लोगों को जागरूक किया गया, क्योंकि कोरोना से महामारी को मात देने के लिए वैक्सीन ही एक कारगर उपाय है और इस कारगर उपाय को तभी आप सही साबित कर पाएंगे जब आप अपने आप को वैक्सीनेट करेंगे। तो इस उद्देश्य के साथ लोग जुट रहे हैं, अपने आप को वैक्सीनेट करा रहे हैं और आने वाले समय में जितनी ज़्यादा से ज़्यादा लोग हैं धनबाद के जो बचे हुए हैं वो भी वैक्सीनेट हो जाएंगे। तो स्थिति काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे थोड़ी सी कभी कभी स्टॉक में वैक्सीनेशन की कमी होती है तो वो वैक्सीनेट की प्रक्रिया में थोड़ी गिरावट आती है, लेकिन उसको लेकर के भी जिला प्रशासन पहल करती है और पहल के बाद फिर से रफ्तार पकड़ती है। धनबाद में भी एक कार्यक्रम से लोग जुड़ रहे हैं और अपने आप को वैक्सीनेट कर रहे हैं। दीपक।
बिल्कुल, राजधानी में भी वैक्सीनेशन को लेकर काफी सकारात्मक रवैया लोगों का देखने को मिला है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र से कुछ शिकायतें आ रही थी, जिसके बाद पूरा प्रशासनिक अमला जनप्रतिनिधियों को साथ लेकर उन इलाकों में जाता दिखा। उस अभियान का कितना असर देखने को मिल रहा है अंजनी?
देखिए, प्रशासन और सरकार की तरफ से जब इन बातों को की जानकारी लोगों को हुई कि ग्रामीण इलाकों में परेशानी हो रही है, तो जो लोकल थाना है, जिला के जो अधिकारी हैं, तमाम लोगों ने इस पे पहल की है और ये पहल कहीं ना कहीं सकारात्मक की ओर बढ़ रहा है और लोग जो हैं अब उस तरह की कोई भी घटनाएं जो हैं अब कहीं से भी नहीं आ रही है। और अब इस तरह की जो सोच है, कुछ लोग समाज में होते हैं और ऐसे लोगों को दंड भी जरूर सरकार प्रशासन के तरफ से दिया जा रहा है। लेकिन जहां वैक्सीनेशन की बात है, अब ग्रामीण इलाकों में भी लोग अपने अपने घरों से निकलकर अब वैक्सीन लेने के लिए पहुंच रहे हैं।
जी।
तो जब एक लेता है तब जरूर वो कई लोगों को बताता है, तो उसके बाद धीरे धीरे ये जो संख्या है वो बढ़ रही है। भले पहले शुरुआती दौर में ये धीमी थी, लेकिन अब ये गति धीरे धीरे बढ़ रही है। और राज्य सरकार के तरफ से भी जो है कई पहल किए भी गए हैं दीपक, जो रीजनल भाषा है, क्षेत्रीय जनजातीय भाषाओं में जो है इनका प्रचार प्रसार भी किया जा रहा है।
जी।
तो हमें लगता है कि सरकार की बातों को लगातार news11 भी हर बुलेटिन में ये अपील करता है तमाम लोगों से कि आप वैक्सीन लें, किसी भी तरह का कोई भ्रांति में ना रहें, किसी भी तरह का किसी के बहकावे में ना आए, आप सीधे वैक्सीन लें। तो इसका भी असर बहुत हो रहा है, क्योंकि news11 भी अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन जो है बेहतर तरीके।
चलिए, हम उम्मीद करते हैं कि लोगों पर जो जागरूकता अभियान चल रहा है उसका व्यापक असर पड़ेगा और लोग सतर्क होंगे, समझदारी दिखाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दिलीप, प्रभात और अंजनी इस तमाम बातचीत और जानकारी के लिए। तो वैक्सीनेशन जरूरी है, ये गांठ बांध लें आप, और साथ ही 2 गज की दूरी, मास्क है जरूरी, इसे बिल्कुल नजरअंदाज ना करें और नियमित सैनिटाइजर या हैंड वॉश का प्रयोग करते रहें।